हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप? आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आइए जाने मध्यप्रदेश बोर्ड परीक्षा 2019 में कक्षा दसवीं तथा कक्षा बारहवीं में फेल हुए छात्र पुनः परीक्षा दे सकेंगे। Ruk Jana Nahi Yojna सरकार ने चलाई है और यह योजना 2016 से चल रही है। इसके तहत जो भी विद्यार्थी बोर्ड परीक्षा कक्षा दसवीं या कक्षा बारहवीं में फेल होता है तो वह उसी वर्ष पुनः परीक्षा दे करके साल बर्बाद नहीं करता और अगली कक्षा में जा सकता है। तो जान लेते हैं इस वीडियो में। काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि सर मैं फेल हो गया हूँ, अब मैं क्या करूँ। तो उन सभी छात्रों के लिए यह वीडियो बहुत लाभकारी होगा। लगभग दो लाख से ऊपर विद्यार्थी इन परीक्षाओं में फेल हुए हैं। तो जान लेते हैं पूरी खबर। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए YouTube channel more creative red button दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं फेल विद्यार्थी निराश न हो। माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश से 2019 की परीक्षा में अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों के लिए Ruk Jana Nahi Yojna. फेल विद्यार्थियों के लिए 6 जून 2019 से पुनः परीक्षाएं शुरू होंगी। ये APJ Abdul Kalam first attempt in learning योजना के तहत है और जब देश के राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम थे, उन्होंने ही इस योजना को अपना नाम दिया था और मध्य प्रदेश सरकार ने यह योजना बनाई थी। उस समय शिवराज सिंह चौहान की सरकार थी। तो जान लेते हैं, आपको काफ़ी लाभ होगा। मैं आपको पूरा विश्लेषण करके बताऊंगा कि आपको क्या-क्या करना होगा। प्रस्तावना मतलब इंट्रोडक्शन। वर्तमान में विद्यार्थी परीक्षा परिणाम अपेक्षा अनुसार नहीं आने पर हताश हो जाते हैं। आपको हताश नहीं होना है, बिल्कुल भी हताश नहीं होना है और पेरेंट्स भी अपने बच्चों को ज़्यादा हतोत्साहित न करें, उन्हें मोटिवेट करें, अन्यथा आपको परिणाम गलत मिल सकते हैं। सरकार भी कहती है और आप किसी भी एनजीओ या फिर काउंसलर के पास जाएं तो आपको इसी प्रकार की जानकारी या फिर सुझाव दिए जाएंगे। मध्य प्रदेश विधानसभा ने भी इस विषय में चिंता व्यक्त की थी और सामान्य जनों से भी इस हेतु सुझाव आमंत्रित किए थे। उसी अनुक्रम में Ruk Jana Nahi Yojna वर्ष 2016 से प्रारंभ की गई थी।
इससे अब तक लगभग दो लाख से अधिक विद्यार्थी उत्तीर्ण होकर लाभान्वित हुए हैं। इसकी सफलता को देखते हुए माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल से अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों के लिए शासन निर्देशानुसार इसे निरंतर किया गया है। मतलब यह योजना 2016 से शुरू हुई थी और अभी तक दो लाख से ज़्यादा विद्यार्थी इस योजना का लाभ ले चुके हैं और अगली कक्षाओं में जा चुके हैं। इसी के तहत अब इस योजना को कंटिन्यू रखने के लिए मध्य प्रदेश शासन ने ठान लिया है और 2019 में फेल हुए विद्यार्थी भी इस योजना का लाभ ले सकते हैं। कौन कौन विद्यार्थी इस योजना का लाभ उठा सकते हैं? माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल के वर्ष 2018-19 में कक्षा दसवीं एवं कक्षा बारहवीं में अनुत्तीर्ण एवं अनुपस्थित रहे विद्यार्थी इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। मतलब जो कक्षा दसवीं और बारहवीं में फेल हुए हैं और किसी कारणवश परीक्षा नहीं दे पाए तो वे भी इस योजना का लाभ ले सकते हैं। ठीक है, माध्यमिक शिक्षा मंडल के ऐसे विद्यार्थी जिन्होंने वर्ष 2017 की Ruk Jana Nahi Yojna के अंतर्गत कक्षा दसवीं उत्तीर्ण की है, परंतु वे कक्षा बारहवीं की परीक्षा में सम्मिलित नहीं हो सके, वे विद्यार्थी भी कक्षा बारहवीं Ruk Jana Nahi Yojna जून 2019 में सम्मिलित होकर योजना का लाभ उठा सकते हैं। ठीक है, यानी जिन विद्यार्थियों ने 2017 में Ruk Jana Nahi Yojna का लाभ लिया था और दसवीं परीक्षा पास कर ली थी, लेकिन वे बारहवीं में सम्मिलित नहीं हो सके थे, वे भी इस योजना में भाग लेकर के पुनः शामिल हो सकते हैं और अगली कक्षा में जा सकते हैं। ठीक है, आवश्यक प्रक्रियाएं, मतलब क्या-क्या आपको करना पड़ेगा इस योजना के लिए, तो देखते हैं हम। योजनांतर्गत प्राप्त विद्यार्थी 20 मई 2019 तक आवश्यक रूप से एमपी ऑनलाइन कियोस्क के माध्यम से अथवा स्वयं ऑनलाइन निर्धारित शुल्क जमा कर परीक्षा हेतु पंजीयन करवा सकते हैं। ठीक है, 20 मई 2019 तक आप एमपी ऑनलाइन कियोस्क में जाएं और वहां से कुछ फीस भर के इसका पंजीयन करवा लें। ठीक है, 20 मई तक लास्ट डेट है। परीक्षाएं 6 जून 2019 से आयोजित की जाएंगी। परीक्षा पूर्व 30 मई से 5 जून 2019 तक विकासखंड मुख्यालय के शासकीय उत्कृष्ट उच्चतर माध्यमिक विद्यालय पर वर्चुअल कक्षाओं के माध्यम से प्रशिक्षण की व्यवस्था होगी। 6 जून से आपकी परीक्षाएं होगी, उसके पहले 30 मई से 5 जून तक आपको प्रशिक्षण दिया जाएगा ताकि आप परीक्षा पास कर सकें। ठीक है, परीक्षा प्रश्न पत्र मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल के पाठ्यक्रम अनुसार ही होंगे तथा केवल अनुत्तीर्ण विषयों की ही परीक्षा देनी होगी। ठीक है, जो आपने अभी परीक्षा दी है मेन एग्जाम की, उसी हिसाब से आपके प्रश्न पत्र होंगे और जिस विषय में आप फेल हुए हैं उन्हीं विषयों की आपकी परीक्षा होगी। फिर अंक सूची मध्य प्रदेश मुक्त स्कूल शिक्षा परिषद भोपाल द्वारा जारी की जाएगी, जिसमें पूर्व में उत्तीर्ण विषयों के प्राप्तांक दर्शित होंगे। जब आप इस योजना का लाभ ले लेंगे, परीक्षा दे देंगे, उसके बाद आपको जो मार्कशीट मिलेगी उसमें पुरानी परीक्षा अच्छा अर्थात मेन परीक्षा में जो आपके अंक आए थे वो भी दर्शित होंगे और वहाँ पे आपको लिखा होगा कि Ruk Jana Nahi Yojna के तहत आपने यह परीक्षा पास की है। ठीक है, किसी कारणवश परीक्षार्थी माह जून 2019 की परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हो पाते हैं तो वे शेष अनुत्तीर्ण विषयों की परीक्षा माह दिसंबर 2019 में दे सकते हैं। उसके लिए आपको पुनः पंजीयन कराना होगा। मतलब यानी इसमें दो बार आपको चांस दिया जा रहा है। 6 जून से फिर भी आप यदि इस परीक्षा में शामिल नहीं हो सकते तो दिसंबर 2019 में भी शामिल हो सकते हैं। मतलब यह साल में दो बार होती है, तब भी आप शामिल होकर के इस योजना का लाभ ले सकते हैं और अगली कक्षा में जा सकते हैं। हालांकि आपको फिर दिसंबर 2019 में शामिल होने के लिए पुनः पंजीयन कराना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको फीस का खर्चा बैठेगा। फिर जून 2019 में आयोजित प्रथम चरण की परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले परीक्षार्थी को ही कक्षा ग्यारहवीं में नियमित प्रवेश की पात्रता होगी। द्वितीय चरण में उत्तीर्ण परीक्षार्थियों को कक्षा ग्यारहवीं में नियमित प्रवेश नहीं मिलेगा, परंतु वे वर्ष 2021 के जून माह में Ruk Jana Nahi Yojna के अंतर्गत कक्षा बारहवीं की परीक्षा में सम्मिलित हो सकेंगे। ठीक है, मतलब जून 2019 में आयोजित प्रथम चरण की परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले परीक्षार्थी को ही ग्यारहवीं में प्रवेश पात्रता मिलेगी। यानी आप 6 जून की परीक्षा में अगर शामिल होते हैं और आपने उस परीक्षा को निकाल लिया तो आप ग्यारहवीं में सम्मिलित हो जाएंगे। लेकिन यदि आप 6 जून की परीक्षा में शामिल नहीं हो पाते और दिसंबर 2019 वाली मतलब सेकेंड चरण वाली Ruk Jana Nahi Yojna में शामिल होते हैं तो आपको ग्यारहवीं में प्रवेश नहीं मिलेगा। फिर 2021 में जो वर्ष आएगा उस दौरान आपको नेक्स्ट कक्षा में प्रवेश मिलेगा। ठीक है, तो बेहतर यही है कि आप 6 जून से जो परीक्षा चालू होगी उसी में शामिल हो जाएं और अपना साल बर्बाद न करें। इस प्रकार से बहुत अच्छी बात है कि सरकार इस प्रकार की योजना चला करके विद्यार्थियों का साल बर्बाद होने से बचाती हैं और परीक्षार्थियों को योजनाओं का लाभ देती है। अब हम आगे देखेंगे विश्वसनीयता।
डिजिटाइज्ड मूल्यांकन, परीक्षा समाप्ति के एक माह में परीक्षा परिणाम, ई माइग्रेशन एवं ई अंक सूची और जिला स्तर पर मार्गदर्शन हेतु राज्य ओपन स्कूल के संपर्क व्यक्ति के रूप में एक डाटा एंट्री ऑपरेटर की व्यवस्था। मतलब आपका सारा जो भी आपको अंक सूची मिलेगी, सारी डिजिटाइजेशन मिलेगी, जिस प्रकार से आपकी मेन एग्जाम की मार्कशीट होती है उस हिसाब से मिलेगी। और यहाँ पर नोट दिया है, परीक्षा संबंधी जानकारी एवं प्रवेश पत्र W W W dot M P S O S dot M P online dot government dot in एवं mobile app M P S O S से डाउनलोड कर सकेंगे। जब आप पंजीयन करेंगे तो पंजीयन करने के बाद आपके प्रवेश पत्र आएंगे, तो प्रवेश पत्र के लिए जो वेबसाइट दी गई है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और एक ऐप भी दिया है उन्होंने एम पी एस ओ एस, ठीक है, वहाँ से भी आप अपने प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। प्रवेश पत्र पर परीक्षा की समय सारणी आदि की जानकारी अंकित होगी। जब आप प्रवेश पत्र डाउनलोड करोगे वहाँ पे आपको समय सारणी दी जाएगी कि आपकी परीक्षा कब से होगी। किसी भी प्रकार की समस्या समाधान हेतु एम पी ऑनलाइन की helpline zero seven double five six seven two zero two zero zero पर संपर्क कर सकते हैं। यदि आपको इस योजना के तहत किसी भी प्रकार की कोई जानकारी नहीं मिल रही है या जानकारी लेना चाहते हैं तो भोपाल का जो नंबर है zero seven double five six seven two zero two double zero पर आप कॉल करके वहाँ से जानकारी हासिल कर सकते हैं, या फिर मुझे कमेंट करें, मैं आपको बताऊंगा कि और आगे क्या करना है। परीक्षा का पाठ्यक्रम एवं ब्लूप्रिंट मध्यप्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल के अनुसार ही होगा, ठीक है। तो आप एक बार फिर मैं आपको कहूँ, साल बर्बाद न करें। 6 जून मतलब 15 दिन के बाद ही आपकी परीक्षा शुरू होने वाली है। जो भी विद्यार्थी कक्षा दसवीं तथा बारहवीं में फेल हुए हैं तो आपका अभी जो पढ़ा हुआ है वो अभी कंटिन्यू है, आप उसको एक बार हल्के से थोड़ा रिवीजन कर लेंगे तो आप परीक्षा पुनः अच्छे नंबरों से फाइट कर सकते हैं और नेक्स्ट कक्षा में जा सकते हैं। तो इस प्रकार से जानकारी थी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए YouTube channel more creative red button दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।